नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत अच्छे से चल रही होगी। दोस्तों, math की क्लास में हमारा चैप्टर चल रहा है पाइप और टंकी, और अभी तक हम उसमें दो क्लास करा चुके हैं और दो क्लासों के साथ हमारा टाइप वन जो है कंप्लीट हो चुका है। आज के सेशन में हमारा टाइप टू रहेगा और क्लास नंबर जो है आपकी paip and tanky की तीसरी है। और आप लोग काफ़ी अच्छे तरीके से सपोर्ट कर रहे हैं और हम चाहते हैं आप आगे भी इसी तरीके से सपोर्ट करें। और आप अगर math में जादूगर बनना चाहते हैं तो सभी क्लासों को देखें, इत्मीनान से सबको पैटर्न को समझें। और एक और बात, अ, कल थोड़ा सा शिकायत मिली थी वीडियो में कि बच्चों को लग रहा था कि शायद साफ नहीं दिख रहा था, तो आप ऐसा कर, क्या करें कि जब आप क्लास देखते हैं तो थोड़ा सा अपना, अ, वीडियो की क्वालिटी जो है बढ़ा लिया करो, ठीक है, जिससे कि आपको और भी क्लियर जो है दिखाई दे। क्योंकि ऐसा है ना, आपको आदत जो हो चुकी है वो डिजिटल बोर्ड की है और ये वाइट बोर्ड है, तो इसमें थोड़ा सा दिक्कत आता है, क्योंकि जैसे ही हम इसको और भी ज़्यादा अगर साफ़ करने की कोशिश करेंगे तो फिर ज़्यादा ब्लर हो जाएगा। तो इसलिए आप अपनी वीडियो की क्वालिटी बढ़ाकर ही देखा करो, फिर साफ दिखेगा, ठीक है दोस्तों। तो शुरू करते हैं आज का, अ, सेशन और टाइप टू का। देखिए हमने लिख दी है क्लास थ्री है, पाइप और टंकी, टंकी है। टाइप टू एक से दस तक क्वेश्चन रहेंगे आज के हमारे, अ, टाइप टू के, ठीक है। हम देखेंगे इस चैप्टर में कितने टाइप, अ, टाइप हैं और सभी क्वेश्चन करने की कोशिश करेंगे। और हम जो फॉलो कर रहे हैं वह किताब है किरण पब्लिकेशन की, और उसी के टाइप को हम फॉलो कर रहे हैं, क्योंकि एक ऐसी किताब है जिससे Uttar Pradesh police, S S C C G L, S S C M T S, S S C C, C H, C H S L, आपके जितने भी एग्ज़ाम होते हैं वनडे, उन सभी में हेल्पफुल होती है। और वनडे एग्ज़ाम के साथ साथ जितने भी आपके स्टेट पी सी एस में सी सेट और यू पी एस सी में सी सेट जो होता है उसके लिए भी ये बहुत ज़्यादा यूजफुल बुक है। तो दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन आपके सामने है और देखिए क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन है, एक टंकी को पानी से भरने के लिए दो पंप हैं, दो पंप हैं। पहला पंप खाली टंकी को आठ घंटे में भर सकता है और दूसरा पंप आठ घंटे थोड़े दस घंटे में भर सकता है। यदि दोनों पंपों को एक साथ खोला जाए तो चार घंटे तक चलाया जाए तो टंकी का कितना भाग पानी से भर जाएगा, ठीक है। तो पहला दोनों क्या है आपको भरने वाले प-, पंप हैं। पहला पंप जो है खाली टंकी को आठ घंटे में भरता है, दूसरा दस घंटे में भरता है। क्वेश्चन प्यारा क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। मैं उम्मीद करूंगा आपसे कि आप इस क्वेश्चन को करोगे, ठीक है। तो मैं आपको थोड़ा टाइम दे रहा हूँ, देखता हूँ मैं कितना इस क्वेश्चन को आप कर सकते हो। चलिए इतनी, इतना टाइम ना लिया करो क्वेश्चन में। देखिए क्या है क्वेश्चन में, क्वेश्चन को अच्छे समझो। क्वेश्चन में बोला है एक टंकी का, टंकी में मतलब दो पाइप लगे हुए हैं, तो एक पंप जो है आपका वो ए मान लेंगे, उस वो भर, भर रहा है कितना, आठ घंटे में भर रहा है। दूसरा बी, और ये कितने में कर रहा है, ये दस घंटे में कर रहा है। ठीक है भाई, अब यहाँ पर पूछा है कि पहले ये देखो टंकी की धारिता कितनी है, तो आठ और दस का एलसीएम जो है चालीस में चला जाएगा, तो हम कितना लिख सकते हैं यहाँ, चालीस लिख सकते हैं, यानी टंकी में चालीस लीटर पानी आने वाला होगा। तो आठ पंजे चालीस, यहाँ इसकी मतलब क्षमता कितनी है पाँच, दस चौक चालीस, इसकी क्षमता कितनी है चार। क्वेश्चन में सीधा कहा गया है यदि दोनों पंपों को एक साथ खोलकर चार घंटे तक चला जाए, तो बेटा इन दोनों पंपों को खोला हमने, तो दोनों पंप कौन कौन थे, ए प्लस के बी, कंबाइंड क्षमता कितनी आ चुकी है पाँच और चार नौ बच्चा, कितनी आ चुकी है पाँच और चार नौ आ चुकी है। कितने घंटे तक खोला गया बेटा, तो कितने घंटे तक, चार घंटे तक खोला गया। इसका मतलब चार घंटे में कितना पानी भरा इन्होंने, छत्तीस यूनिट पानी भरा, छत्तीस पानी भरा। अब उसने कहा है तो टंकी का कितना भाग पानी से भरा जाएगा, तो भाग निकालना है। अब बेटा देखो छत्तीस लीटर भरा गया है, कितने में से भरा गया है, चालीस में से। तो आपको सबसे अच्छे तरीके किसके गुणा जाए, चार के, चार नम छत्तीस और चार ढाई चालीस। तो हमारा आंसर जो बनेगा बेटा वो कितना बनेगा, नौ बटा दस, यही हमारा जो है आंसर है। घबराने वाली कोई बात है नहीं, इसी तरीके से इस क्वेश्चन को हम कर लेंगे। आप इसको नोट कर सकते हो, ठीक है जी, कर लो इसको, क्योंकि ये तो सिंपल क्वेश्चन है, ये तो भारी क्वेश्चन है ही नहीं, बहुत सिंपल क्वेश्चन है तो, ठीक है ना। चलिए आपने अगर नोट कर लिया तो दूसरा क्वेश्चन देखेंगे क्या है। तीन नलियां ए बी ओ तथा सी एक टंकी को क्रमशः छः घंटे, नौ घंटे और बारह घंटे में भरते हैं। बी और सी को आधे घंटे तक खोलने के बाद ए को भी खोल दिया जाता है, ए को भी खोल दिया जाता है। तदनुसार उन तीनों नलों को टंकी का शेष भाग भरने में कितना समय लगेगा। शेष भाग की बात की है, आधा घंटे तक बी और सी खोले गए हैं, उसके बाद शेष भाग में तीनों काम करें, उसी का हमें जो है आंसर चाहिए है। आप उसको बनाइए, क्वेश्चन क्या बनने वाला है, कितने प्यारे तरीके से क्वेश्चन होने वाला है, बहुत हल्का क्वेश्चन है, घबराने वाली कोई बात नहीं है, ठीक है। क्या है, तीन नल है, पहले उन तीन नलों को देख लो क्या है वो तीन नल। तीन नल है ए बी और सी, वो तीन नल है। यहाँ पर कितने कितने घंटे, छः घंटे, फिर कितने घंटे हैं, नौ घंटे, फिर कितने घंटे हैं, बारह घंटे। यह हो चुका है। बी तथा सी को आधे घंटे तक खोला गया। पहले देखो टंकी की धारिता कितनी है, तो अगर हम यहाँ धारिता देखते हैं तो धारिता कितनी बनेगी इसकी, नौ छः और बारह, कितनी बन गई, छत्तीस। छत्तीस धारिता बन गई, क्योंकि छत्तीस में छः की भी नौ की और बारह की सबकी चली जाएगी, छः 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 छत्तीस, तो ये क्षमता आ चुकी है प्लस के छः, ठीक है। नौ चौक छत्तीस प्लस के चार, बारह तिया छत्तीस प्लस के तीन। अब बात करते हैं, उसने कहा बी और सी को, किसको बेटा, बी प्लस सी को कितने घंटे तक चला, बी सी की वैल्यू कितनी है, बी और सी की वैल्यू कितनी है, दोनों की देखो सात, यानी कि चार प्लस के तीन कितनी है, सात।
ठीक है, और इसे कितने घंटे तक? आधा घंटे तक। ये सब घंटे में है, कितना घंटे है बोला है? हाँ जी, आधा घंटे तक, यानी कि एक बटा दो तक। तो कितना पानी, सात का आधा अगर करेंगे तो तीन पॉइंट पाँच पानी तो उन्होंने भर दिया है। शेष टंकी कितनी बची? अगर मैं इसमें से तीन पॉइंट पाँच लेस करूँ तो शेष जो बचेगा वो हमारा क्या बचेगा? शेष जो बचेगा वो कितना बचेगा? वो बचेगा हमारा बत्तीस पॉइंट पाँच, यानी कि बत्तीस पॉइंट पाँच ही बच गया हमारा। अब इस पर काम करने वाले हैं तीनों नल। कौन करने वाले हैं? तीनों नल काम करने वाले हैं, क्योंकि अब जो है वो ए बी सी तीनों काम करेंगे। ठीक है, अब यहाँ पर हमारा जो क्वेश्चन बनेगा दस और तीन तेरह, कितना? तेरह, पॉइंट हटा दो, जीरो बढ़ा दो। ठीक है भाई, अब देखो यहाँ से हम पाँच से तो पच्चीस से तो कट नहीं सकता, तो हम पाँच से कट कर सकते हैं, पाँच दूनी दस और पाँच छंग तीस, छब्बीस। अगर हम यहाँ से पाँच पाँच से कट करते हैं तो पाँच छंग तीस, पाँच छंग तीस, और आपका कितना बचा है यहाँ से? पाँच पंजे पच्चीस। ठीक है भाई, अब यहाँ देखो इसे और क्या कर सकते हैं। शेष को तो बोला है इन्होंने कि नली भर सकते हैं, तो अच्छा बी और सी, बी और सी क्लियर है, सात घंटे तक, तीन आधे घंटे तक, ठीक है। चलो यहाँ तक देखते हैं आगे क्या है कि पैंसठ बटे आपका छब्बीस आ चुका है, तो छब्बीस दूनी बावन, कितना बचा? तेरह, शेष कितना बचा? तेरह, और बटे कितना? छब्बीस। तो अब आप बताइए कि तेरह से गुणा हो जाएगा, तेरह का ना तेरह और तेरह दूनी छब्बीस, आंसर कितना है? दो सही एक बटा दो घंटे शेष को लगे ये। ठीक है, इस तरीके से क्वेश्चन होने वाला था। शेष का काम करना ही था हमें, क्या करना था? शेष पर काम करना था। छः घंटे, नौ घंटे, बारह घंटे इसका काम दिया था, नोट कर लो इसको। ठीक है, अगर टोटल पूछता कितने घंटे लगे तो तीन घंटे लग जाते, क्योंकि आधा घंटा यहाँ काम करा दिया है और ढाई घंटे ये काम करा दिया है। अगर पूछता कि पूरी टंकी को भरने में कितना समय लगा है तो हम यहाँ पर कितने घंटे बता सकते थे? हम बता सकते थे तीन घंटे पूरे। क्यों? क्योंकि आधा घंटा यहाँ काम करा लिया था और ढाई घंटे ये काम आया है, तो हमारे कितने घंटे होते हैं यहाँ से? तीन घंटे हमारे यहाँ से क्लियर हो जाते। परंतु यहाँ जितना क्वेश्चन पूछा गया है केवल हमें काम इतने ही क्वेश्चन से करना है। ठीक है, नोट कर लो इसको अच्छे से। ठीक है भाई, दो क्वेश्चन हो चुके हैं हमारे टाइप टू के। बिल्कुल आपको जो है ना बिल्कुल जादूगर बना देंगे math में, हर तरीके का क्वेश्चन करना सीख जाओगे आप, घबराओ ना। ठीक है, तीसरा क्वेश्चन देखेंगे क्या है आपके सामने। तीन नलिकाएं ए, बी तथा सी एक टंकी को छः घंटे में भर सकती हैं। आ, दो सॉरी दो घंटों तक तीनों को एक साथ खोलने के बाद सी को बंद कर दिया जाता है और ए और बी उस टंकी को आठ घंटे में भर देते हैं। आठ घंटे में भर देते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अकेली नलिका सी द्वारा वह टंकी कितने घंटे में भरी जा सकती है? इससे हल्का क्वेश्चन मुझे तो ऐसा लगता है नहीं कि बना हुआ है कोई, बहुत हल्का क्वेश्चन है, आप इसे करिए, टाइम मैं आपको दे रहा हूँ, करिए इस क्वेश्चन को।
जी देखो सवाल बोला गया और आंसर भी आ गया, ठीक है, बारह, बहुत बढ़िया। चलो देखते हैं अभी क्या है। चलो अब नहीं रुका जाएगा भाई, अब तो आंसर आ गया। चलो देखते हैं, मेहनत दब के चल रही है बच्चों की, ठीक है भाई। अब देखो क्या बोला, ए तीन नलिकाएं ए बी सी, तो हम इसे इस तरीके से लिखेंगे। देखो ए वी और सी कितने घंटे में भरते हैं, छः घंटे में, तो हमने लिख दिया इसको छः घंटे में। तो इसकी धारिता कितनी आ जाएगी इस टाइम, धारिता बताओ जल्दी कितनी आ जाएगी, धारिता आ जाएगी छः, छः की छः धारिता आ जाएगी। इसकी पावर कितनी आ जाएगी, क्षमता कितनी आ जाएगी, क्षमता कितनी आ जाएगी, देखो प्लस का एक आ जाएगी। अब सवाल में आगे पढ़ो, दो घंटे तक तीनों को एक साथ खोला गया, मैं इसको दो घंटे तक चलाना चाह रहा हूँ, दो घंटे तक, तो दो घंटे में कितनी यूनिट हो जाएंगी, दो यूनिट हो जाएंगी, दो यूनिट हो जाएगी। तो अगर मैं दो यूनिट निकाल दूं तो अब कितनी शेष बची, कितनी बची, चार यूनिट जो हैं, चार यूनिट अभी हमारी शेष बची। कितनी यूनिट, चार यूनिट शेष बची। जब चार यूनिट शेष हो जाती है तो सी को बंद कर दिया जाता है। अब कौन नहीं है यहाँ पर, सी नहीं है यहाँ पर, अब जो नहीं है सी नहीं है, इसका मतलब कौन है फिर इस चार पर, इस चार पर है ए प्लस के वी, इस पर ए प्लस बी, इस पर तीनों ए बी सी। तो चार के चार ये कितने में कर रहे हैं, ये भर रहे हैं आठ घंटे में। कितने घंटे में उन्होंने बोला है कि ए बी सी से भरने में कितना टाइम लेते हैं, आठ घंटे। अब यहाँ से हम क्षमता निकाल सकते हैं ए बी की भी। ए बी की क्षमता कितनी निकल के आएगी, चार लड्डू हैं, आठ घंटे में खा रहे हैं, तो हर घंटे आधा खाते होंगे, कितना खाते होंगे, एक बटा दो, आधा या पॉइंट पाँच इसे कह सकते हैं। यदि मुझे सी की वैल्यू निकालनी है, सी की वैल्यू निकालनी है तो मैं कुछ ऐसा लिखूंगा, A plus B plus C minus के ए प्लस we. मैं चाहता तो ये वाली बात जो है यहाँ नहीं लिखता, मगर कुछ बच्चे जो होते हैं ना वो नए बच्चे भी हैं, तो क्या करना है हमें, ए बी सी की कितनी वैल्यू है एक, माइनस कितना करना है एक बटा दो, इससे ये चीज़ कैंसिल, सी की वैल्यू कितनी बची एक बटा दो ही बची, सी की वैल्यू कितनी बची एक बटा दो। हम तो चाहते तो ऐसे ही ए बी से ए बी कैंसिल करते, सी का वैल्यू आ जाती है, एक में से एक बटा दो घटाते कितना आ जाता डायरेक्ट, ऐसा घटाने पर कितना डायरेक्ट आ जाता, एक बटा दो आ जाता, आ जाता नहीं आ जाता, ठीक है। परंतु ये बताना पड़ता है नहीं बच्चों को। तो अब ये यही काम टोटल काम कराना किससे, सी से, तो सी से टोटल काम यानी कि छः, और कितनी पावर है वन बाई टू, तो वन बाई टू, बच्चा बच्चा जानता है कि तीसरा बटे ऊपर पहुंच जाता है, तीसरा बटे कहाँ पहुंच जाता है, ऊपर पहुंच जाता है। तो अब सी अकेला कितने में कर देगा, छः गुणा दो, यानी कि आपका आंसर आया बारह। यही हमारा जो है आंसर है, ठीक है, समझ गए। बी विकल्प आपका सही आंसर है। बिल्कुल एक एक लाइन ओपन कर दी है, अगर नया स्टूडेंट होगा वो भी समझ जाएगा, और जिसने पहली बार अगर math कुछ हुआ होगा तब भी वो भी समझ जाएगा क्वेश्चन किस तरीके का। तीन आदमी एक लड्डू खाते हैं, दो आदमी आधा खाते हैं, तो बचा हुआ तीसरा कौन खाता होगा, आधा लड्डू खाता होगा। ऐसा कर लीजिए, टैंक, टैंक में तीनों, तीन नल एक लीटर पानी डालते हैं, दो नल जो है आधा लीटर डालते हैं, तो सी का कितना हो गया आधा लीटर। तो आधे से जब चार लीटर, छः लीटर डाला जाएगा, भरा जाएगा छः लीटर की टंकी, तो बारह घंटे तो लगेंगे ही। तो आप ऐसे भी सीख सकते हो।
ठीक है, आ रही बात समझ में नहीं? इस तरीके से क्वेश्चन को करना सीख ही जाओ। ठीक है भाई, चलो चौथा क्वेश्चन देख लो। इतने से इसे कुछ लोग जो है जिन्होंने नहीं करा वो उतार लो। चौथा क्वेश्चन आपके सामने है। चलिए चौथा क्वेश्चन पढ़ते हैं। यदि दो नलिकाएं या नलियां एक साथ खुली हों तो एक टंकी बारह घंटे में भर जाती है। बहुत अच्छी बात है। उनमें से एक नली उस टंकी को दूसरी की अपेक्षा दस घंटे अधिक गति से भर देती है, ये भी ठीक बात है। तो वह तेज तेज सॉरी तेज वाली नली अकेली उस टंकी को कितने समय में भर देगी? ये है आपका तेज। तो ये क्वेश्चन जो है ना बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अब मैं आपको जो है ना इसका एक क्वेश्चन का आधार बताऊंगा। सबसे पहले बेसिक क्वेश्चन बताऊंगा, वैसे या पहले फिर कॉन्सेप्ट से बता दूं आपको क्वेश्चन क्या है। देखिए ये कितने में अंतर है, कितने घंटे में भर रहे हैं, बारह में। बारह का मतलब है साठ, बारह का मतलब क्या है, या तो एलसीएम साठ है या फिर बारह का मतलब है या एक सौ बीस एलसीएम है, क्योंकि बारह गुणक जो होते हैं वो साठ आ जाएंगे या एक सौ बीस आ जाएंगे। तो मैं आपको ऐसा मान के चल रहा हूँ कि एक सौ साठ मान लो, हम धारिता कितनी मान लें, हम धारिता मान लें बारह दे रखा उन्होंने, तो बारह का मतलब हम धारिता कितनी मान लें, साठ मान लें। ठीक है भाई, धारिता कितनी मानना है, साठ। अब अगर मैं यहाँ, अब अगर मैं यहाँ करूँ इसको कि तेज गति वाला, मान लो तेज ये है और धीमी गति वाला ये है, इन दोनों में दस का अंतर है। ऐसी वो संख्या ले लो जिनमें कि दस घंटे का अंतर हो और एलसीएम साठ हो, तो जो कम घंटे लेगा वो तो हो गया बीस, और जो तेज होगा तो, और जो ज़्यादा धीमा होगा वो ज़्यादा घंटे लेगा। कितने, तीस घंटे हो गए यहाँ तक अभी तक। अब देखो बीस की कितनी बार जा रही है, तीन बार, ठीक है। तीस की कितनी बार भाग जा रही है, दो बार, जुड़ के कितना आ गया पाँच, यानी कि ए प्लस बी दो नल साठ लीटर को कितने में भर सकते हैं, पाँच की वैल्यू है, पाँच से कितनी बार कटा, बारह घंटे, ठीक है। सवाल में बारह घंटे दे रखा है तो बारह घंटे का मान बारह घंटे आ गया, ठीक है। बारह घंटे का मान बारह घंटे आ गया, इसका मतलब तेज गति वाला कौन सा हो गया, बीस हो गया। तेज गति वाला कौन सा हो गया, बीस, और धीमी गति वाला कौन सा हो गया, वो तीस हो गया। मिल गया आंसर। तो एक तो तरीका ये होता, पहले इसे नोट करो, फिर दूसरा बताएंगे जो फर्जी है वो। पहले एक तरीका ये होता है कि हम ऐसा जज कर सकते हैं जब भी दस का अंतर आए, और देखो इन दोनों में दस का अंतर भी है, दस घंटे का। ये एक ही क्वेश्चन है जो हर बार हर math में दिया होता है, रिपीट होता है, ठीक है भाई। ये एक ऐसा क्वेश्चन है जो हर जगह हर, हर बार रिपीट होता है।
तो ये जो अभी क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन जो बोला गया है, ये किस तरीके से बोला गया है इसको देखो, और आगे जो है वो क्वेश्चन किस तरीके से, इसको इसका ही दूसरा रूप कैसे करेंगे हम, पहले इसको आप अच्छे से नोट कर लो, ठीक है, इसी को नोट कर लो क्वेश्चन को पहले, ठीक है, फिर हम दूसरा क्वेश्चन इसी का दूसरा टाइप करा रहे हैं। चलो दूसरा देखो कैसे करेंगे। अब हम 10 घंटे का सवाल उठाते हैं, अभी तक तो हमने धारिता का सवाल उठाया था, अब हम उठाएंगे 10 घंटे से। मान लीजिए तेज गति वाला ये है, ये है तेज, और धीमी गति वाला ये है, धीमी गति वाला। तो ये अगर तेज गति वाला एक्स में कर रहा है तो कितने में कर रहा होगा, एक्स प्लस के 10 में कर रहा होगा, 10 का अंतर आ गया। अब यहाँ पर जो एलसीएम होगा बेटा तो कि-, कितना होगा, एक्स इंटू एक्स प्लस के 10 एलसीएम होगा। अब इसकी भाग कितनी बार जाएगी, एक्स प्लस के 10, इसकी भाग कितनी बार जाएगी, एक्स बार, ठीक है भाई। अभी तक फिलहाल में इतना देखो, तो हमारा काम है कि 12 घंटे, तो 12 घंटे बराबर कितना है, एक्स इंटू एक्स प्लस दस बटे टू एक्स प्लस के दस। कोई दिक्कत नहीं है ना। 12 घंटे टाइम बराबर जो भी हमारा आता है इसे भाग करके 12 घंटे तो आता है। इस वाली क्षमता से अगर काम को भाग करते हैं तो टाइम निकल कर आ जाता है, ठीक है। तो ऐसे वो टाइम रख दिया हमने बराबर में। तो अब अगर मैं इनकी गुणा करूं इस साइड जाकर, अगर मैं इनकी गुणा करूं इस साइड जाकर, या मैं इसमें 2 कॉमन ले लूँगा अभी तब भी, या चलो ऐसे ही कर देते, कितना आ जाएगा, बारह दूनी चौबीस, चौबीस एक्स प्लस के एक सौ बीस बराबर एक्स स्क्वायर और प्लस के दस एक्स, ठीक है भाई। अगर मैं 10 इसमें से लेस कर दूंगा इधर, ठीक है, तो ये माइनस का हो जाएगा। अगर मैं इसे इस तरीके से जमाना चाहूँ कि एक्स स्क्वायर प्लस के दस एक्स और माइनस के चौबीस, तो माइनस के चौदह एक्स बचेंगे, माइनस के चौदह एक्स, ठीक है। फिर प्लस का इधर आके कितना का हो जाएगा, माइनस का, तो माइनस के एक सौ बीस बराबर क्या आ जाएगा, जीरो, ठीक है। अब ऐसी संख्या, ऐसी संख्या ले लो जिनकी गुणा करके जो आ जाए वो आ जाए 120, और घट के कितना आ जाए, 14 आ जाए, घट के कितना आ जाए, 14। ऐसी संख्या ले लो जिनकी गुणा घट के जो आ जाए 14 आ जाए आपस में, और गुणा करके कितनी आ जाए, 120, ठीक है। ऐसा कुछ होगा, वो फैक्टर देख लो आप, ठीक है। और इसको सोल्व करके यहाँ से आप देखना आपका वही आंसर आ जाएगा। एक ही होता है एक्स वाला, ठीक है।
तो यही एक तरीका है। और इस सवाल को जब आप कोशिश करो इसको करने की, तो इस चक्कर में पड़े मत करो करो, इस चक्कर में पड़े मत करो क्योंकि द्विघात समीकरण में आप वहाँ पर जो है ना फंस जाओगे। द्विघात समीकरण में सीधा क्वेश्चन को यहाँ पकड़े करो, यहाँ भी ऐसे ही पकड़ ले करो। क्या करना, अब इसको छोटा और करना क्या है कि x, x into x plus के दस अधिक ले रहा, यहाँ कितना है कि एक्स एक्स कितना हो गया दो एक्स और प्लस के दस। अब बराबर कितने घंटे आ रहा है, वो आ रहा है बारह घंटे। कितने घंटे आ रहा है, बारह घंटे आ रहा। तो यहाँ पर कोई भी एक्स की संख्या रख के और करके देख लो, ठीक है। अगर हम यहाँ एक्स जो माना हमने कौन सा माना, तेज वाला, तेज का अगर मैं यहाँ बीस रख दूँ तो यहाँ भी बीस हो जाएगा आपका, और यहाँ कितना हो जाएगा, ये तीस हो जाएगा। तो बीस और तीस की गुणा हो गई, बीस और तीस की गुणा, यहाँ तीस हो जाएगा, यहाँ बीस, तो यहाँ पर कितना आ जाएगा आपका, यानी कि बीस गुणा तीस, और यहाँ पर कितना आ जाएगा बीस धुनी चालीस और एक ये दस है पचास, इस तरीके से, ठीक है। यहाँ रख दो इनको दोनों को जोड़कर, क्योंकि कितना आ गया यहाँ से पचास आ गया, ठीक है। अब यहाँ देखिए, ध्यान दीजिए, यहाँ ध्यान दीजिए, जीरो से जीरो, ठीक है, पाँच से छः और छः दूनी बारह, आ गया वही बारह, आगे भी बारह। तो हम द्विघात समीकरण से भी करना चाह रहे हैं, तो हम संख्या रख के कर लो कि बारह सिद्ध करना हमें, जो फैक्टर्स है जी ऑप्शन से कर, कर लो उठा के, समझ गए नहीं। तो यहाँ से हम ऐसे बारह सिद्ध कर सकते हैं, ठीक है ना। तो चक्कर मत पड़े करो द्विघात समीकरण, क्योंकि इतना टाइम आप द्विघात समीकरण में फैक्टर ढूंढने के लिए लगाओगे ना, इतना तो सब कुछ बर्बाद हो चुका होगा, समझ गए नहीं। जबकि पहला ही तरीका अच्छा था, ठीक है। चलो इसको नोट मत करना इस टाइप, वही नोट करना पहला ही वाला, ठीक है। सवाल नंबर पाँच देख लो आप अपना, सवाल नंबर पाँच, सवाल नंबर पाँच है, दो नलिकाएं एक्स तथा वाई एक टंकी को क्रमशः चौबीस मिनट तथा बत्तीस मिनट में भर सकती हैं। तदनुसार यदि दोनों नलिकाएं एक साथ खोल दी जाएं तो वाई को कितने मिनट बाद बंद किया कर देना चाहिए ताकि टंकी 18 मिनट में पूरी भर जाए। अब बताओ कि इससे हल्का कोई सवाल है भी? मुझे तो लगता नहीं कि math में कोई इससे हल्का सवाल बनाया हो आज तक, ठीक है। कर लो इसको, एक बार और पढ़ूंगा क्वेश्चन को, पहले कोशिश करो करने की इसको, ठीक है। प्यारे प्यारे क्वेश्चन है बिल्कुल आज टाइप टू में सारे math के टाइप करा देंगे, कोई टेंशन ना लो, क्योंकि हम टाइम पास नहीं कर रहे यहाँ पर। हम चाहते हैं कि जिससे कि आप कभी किसी पर डिपेंड ना रहो, केवल अपने रास्ते खुद ढूंढो, ऐसे तो बनी जाओ। ये क्लास डेली आठ बजे आपको मिलती है रात को, वो टाइम ऐसा होता है math निकालने का टाइम होता है, ठीक है। शुरू की डोज जो लेकर पढ़ने की वो math के साथ ले करो।
ठीक है भाई, चलो एक सवाल एक बार और पढ़ते हैं इस सवाल को, फिर आगे बढ़ते हैं क्या है सवाल में। ठीक है, क्वेश्चन में है कि दो नली नलिकाएं एक्स तथा वाई एक टंकी में को क्रम से 24 मिनट तथा 32 मिनट में भर सकती हैं। ठीक है, भर दिया। चलो, तदनुसार दोनों नलों को एक साथ खोला जाता है तो बाई को कितने समय बाद बंद कर देना चाहिए ताकि टंकी जो है अट्ठारह मिनट में भर जाए। अट्ठारह मिनट में भर जाए, यानी कि पहला चौबीस है, एक्स, एक्स जो है वो कितना है, चौबीस है, वाई जो है वो आपका बत्तीस है। यहाँ से हम छियानवे एलसीएम ले लेंगे पूरा, ठीक है, और यहाँ से चौबीस चौक यहाँ छियानवे और बत्तीस तिया यहाँ छियानवे। उनने कहा अट्ठारह मिनट में टंकी भरनी है। कितने मिनट में भरनी है टंकी? अट्ठारह मिनट में। किसे बंद करना है? बाई को। तो ए तो बंद होगा नहीं, ए तो शुरू से लेकर लास्ट तक ही रहना है। ए तो जो रहना है वो कब तक रहना है? शुरू से लेकर लास्ट तक चलेगा। तो इसका मतलब ए का पूरे अट्ठारह मिनट का पानी निकाल लो कि क्या है इतना, कि इनने कितना पानी डाला है। तो इसका जो यूनिट आ गई वो कितनी आएगी, इसकी जो यूनिट है अट्ठारह चौक बहत्तर, तो बहत्तर तो यूनिट आ गई ए की। अगर मैं ए की बहत्तर यूनिट घटा दूं, ए की बहत्तर यूनिट घटा दूं, ए के हिस्से की बहत्तर यूनिट घटा दूं, तो शेष कितनी बचेंगी? चौबीस शेष बची। ये किसका है काम? ये बी का है केवल, यानी कि बाई का। तो बाई शेष चौबीस को कितने की पावर से? तीन से, तो कितने में? आठ में। इसका मतलब आठ मिनट तक चलाओ और उसके बाद कर दो बंद। तो हमारे यहाँ से कितना आंसर आया? आठ मिनट। आठ मिनट हमारा आंसर आया, आठ मिनट तक चलेगा और बस। इसका मतलब अट्ठारह में से आठ मिनट शुरू के तो चलेगा, ए और बी दोनों चलेंगे, आठ मिनट ए और बी दोनों चलेंगे। फिर उसके बाद में आठ मिनट बाद बी को बंद, मतलब बाई को बंद कर दिया जाएगा, फिर एक्स एक्स और दस मिनट तक चलेगा, जब जाकर अट्ठारह बनेगा। इसका कहने का पर्पस ये है। चाहे आप देख लो ऐसी वो जो मैंने अभी बोला है, चार और तीन सात, सात को जब आठ तक चलाएंगे तो सात अट्ठे छप्पन, छप्पन हो जाएगा, बचेगा कितना, बचेगा कितना चालीस। और जो चालीस बचेगा, चालीस को जब एक्स्ट्रा चलाएंगे दस घंटे और लग जाएंगे, तो आठ से दस मिनट और लग जाएंगे, तो आठ और दस कितने हो गए, अट्ठारह मिनट हो गए। समझ गए? बताओ, नोट कर लो इसको। पांच प्रश्न हो चुके हैं, यानी कि हाफ क्लास हमारी हो चुकी है अभी तक। ठीक है, छठा क्वेश्चन देखो, छठा क्वेश्चन बहुत बढ़िया क्वेश्चन है भाई। दो पाइप एक टंकी को क्रम से तीन घंटे और तीन घंटे पैंतालीस मिनट भर सकते हैं। तीसरा पाइप भरी टंकी को एक घंटे में खाली कर सकता है। अच्छा, टंकी आधी भरी हुई है और तीनों पाइप एक साथ खोल दिए जाएं तो टंकी कितने समय में खाली हो जाएगी? टंकी कितने समय में खाली हो जाएगी, ये कुछ पूछा है। चलो बढ़िया बात है, ठीक, घंटे में कन्वर्ट कर लेंगे, तीन घंटे पैंतालीस मिनट को भी, तीन घंटे पैंतालीस मिनट को भी घंटे में कन्वर्ट।
चलो दो पाइप आपके पहले लिख लेते हैं क्या है। एक एक्स है, एक वाई है और एक जेड है, ऐसा मान लीजिए। एक्स कितने में कर रहा है? तीन घंटे में। वाई कितने में कर रहा है? तीन घंटे पैंतालीस मिनट को हम क्या लिख सकते हैं? पंद्रह तिया पैंतालीस और पंद्रह चौका साठ और आपका पंद्रह बटे चार लिख लेंगे। कितना लिख देंगे? देखो तीन घंटे पैंतालीस को हम कितना करेंगे? साठ। तो पंद्रह तिया पैंतालीस और पंद्रह चौका साठ, चार तिया बारह और तीन पंद्रह। ठीक है, तो हम क्या लिख सकते हैं इसको? पंद्रह बटे चार घंटे लिख सकते हैं। और तीसरा पाइप जो है, वो तीसरा पाइप जो है, पाइप पूरी टंकी को एक घंटे में खाली कर देता है, यानी इसकी वैल्यू है एक घंटा। ये माइनस है, ये प्लस है, ये भी प्लस है। अब आप इस बात को समझिए कि जब एक घंटे में वो खाली कर रहा है तो खाली करने वाले की कैपेसिटी ज़्यादा होगी, और जब कैपेसिटी ज़्यादा होगी तो टंकी में पहले से पानी ज़्यादा होना चाहिए मौजूद। तो समझिए अभी पन, एक पंद्रह तीन का एलसीएम कितना आ गया, यहाँ से पंद्रह धारिता आ गई। क्या आ गई है? धारिता, पंद्रह लीटर धारिता आ चुकी है इसकी। अगर हम तीन से करें तो पाँच लीटर टैंक में पानी जा रहा है। हर घंटे कितना पानी जा रहा है टैंक में? पाँच। यहाँ से हर घंटे कितना जा रहा है? चार। हर घंटे कितना जा रहा है? चार। जबकि हर घंटे निकल कितना रहा है? हर घंटे निकल कितना रहा है? पंद्रह। तो टंकी में पानी मौजूद होगा जब भी तो चल पाएंगे। इस वजह से सवाल में कहा कि टंकी पहले से ही आधी भरी हुई है। टंकी पहले ही कितनी भरी हुई है? आधी भरी हुई। क्योंकि अभी अगर ये आधी भरी हुई नहीं होती, खाली टंकी होती, अगर हम तीनों नलों को चलाते तो क्या चलते? क्योंकि नौ लीटर टंकी में पानी जा रहा है, पंद्रह लीटर निकल रहा है, तो कैसे चल जाते? टंकी खाली है, मान लो कि आपकी खुराक तो है एक बार में पंद्रह लड्डू खाने की और बन पा रहे हैं नौ, तो आप तो खाओगे ही नहीं, क्योंकि आपकी तो एक बार के खाने के नहीं बने लड्डू। इसलिए टैंक चलेगा ही नहीं नल पंद्रह वाला। इसलिए उनने हमें ये कहा, उसने इसलिए हमने उन्हें ये कहा कि आधा टैंक भरा हुआ, आधा टैंक मतलब एक बटा दो टैंक भरा हुआ है। एक बटा दो टैंक का मतलब कितना पानी मौजूद है पहले से? सात पॉइंट पाँच इसमें मौजूद है। कितना मौजूद है? सात पॉइंट पाँच जो है मौजूद है। तो अब हमें काम करना है कि तीनों चलाने हैं, एक्स प्लस वाई माइनस के जेड। तो अब ये इनकी वैल्यू कितनी आई? इनकी वैल्यू आई माइनस के छः, माइनस के कितनी आई? छः आई यहाँ से, हर घंटे जो आई माइनस के छः। तो अब यहाँ करेंगे हम इसका कि सात पॉइंट पाँच बटे छः से पॉइंट हटाओ जीरो, पंद्रह पंद्रह पंजे पचहत्तर, पंद्रह चौका साठ, यहाँ से आया एक घंटा, चार से भाग करेंगे तो एक, एक घंटा, फिर कितना आपका यहाँ से अगर बचा कितना एक बटा चार, इसे बनाएंगे मिनट साठ से, तो चार से कितनी बार? पंद्रह बार। तो आपका आंसर कितना आया? एक घंटा पंद्रह मिनट। यही हमारा जो है क्या है आंसर है, यही हमारा क्या है आंसर, एक घंटा पंद्रह मिनट, क्योंकि टैंक केवल आधे टैंक पे ही काम होगा। ठीक है, अब हमारा विकल्प कौन सा है? ये ये हमारा विकल्प ए विकल्प पहले से ही है, ए विकल्प पहले ही है। इस तरीके से हमने काम कर लिया है, क्योंकि टंकी आधी भरी हुई है, इसका मतलब टंकी में मौजूद साढ़े सात लीटर पानी है, और जब हम तीनों नलों को एक साथ चला रहे हैं तो छः लीटर हमारा प्रभाव पड़ रहा टंकी पर हर घंटे, क्योंकि नौ लीटर जमा हो रहा तो वो तो हैंड टू हैंड खाली हो रहा, तो जमा में से कितना जा रहा है छः, तो छः की पावर से जब जमा था करा तो पॉइंट हटा के जीरो साठ, पंद्रह पंजे पचहत्तर, पंद्रह चौका साठ, आंसर कितना है एक घंटा पंद्रह मिनट। ये हमारा आंसर है। सातवां क्वेश्चन इसके बाद जो है आपके सामने है, उसे हम करने वाले हैं, ठीक है। सातवां क्वेश्चन हमारे सामने है, देख लो उसको क्या है, इसे नोट कर लो, इस क्वेश्चन को नोट कर नोट कर लीजिए। ये बढ़िया क्वेश्चन है। ऐसे क्वेश्चन बच्चों के गलत होते हैं, गलत होते हैं, हंड्रेड परसेंट गलत होते हैं ऐसे के, क्योंकि जो कम ज्ञानी होते हैं ना बच्चे, और बहुत बड़े ज्ञानी बन के दिखाते हैं, ठीक है भाई। तो वो मगर मैं क्लास में भी उन बच्चों से कभी नाराज़ नहीं होता। क्यों नहीं होता नाराज़ भाई? क्योंकि देखो एक बात सुनो, नाराज़ इसलिए नहीं होना चाहिए क्योंकि नाराज़ होने की जो है ना वजह मत पता होनी चाहिए, और, और वो वो वजह पता होनी चाहिए जिन जिन वजह से हम नाराज़ हो रहे हैं, ठीक है। इस वजह से मैं नाराज़ होता ही नहीं उस स्टूडेंट से, क्योंकि बच्चे की उसकी कमी नहीं है, उसके पीछे जो शिक्षा प्रणाली है कहीं ना कहीं कमी उसकी भी है। तो देखिए भैया, एक पाइप एक टैंक को एक्स घंटे में भर सकता है, एक अन्य पाइप उसे बाई घंटे में खाली कर सकता है। बहुत बढ़िया, दो वे दोनों मिलकर उसे कितने समय में भरेंगे। अभी देखो एक्स वाई से क्वेश्चन दिया है, इतना हल्का क्वेश्चन क्या बना दिया है, एक्स घंटे में भरने वाला है प्लस बाई घंटे में खाली करने वाला है माइनस, एलसीएम कितना आ चुका है, एक्स और बाई एलसीएम आ चुका है, यानी कि धारिता, धारिता आ चुकी है ये। और आप बताइए मुझे कि एक दूसरे का क्या होता है, अपोजिट होता, तो इसकी पावर कितनी हो गई होगी बाई, इसकी पावर कितनी हो चुकी है एक्स, और घटाने मतलब एक साथ चलाने का मतलब है माइनस, ठीक है भाई। तो हमारे यहाँ से कार्य यानी कि समय बराबर, हमें समय करना है तो समय हमारा क्या आ जाएगा एक्स बाई और बाई माइनस एक्स। ढूंढो कौन सा विकल्प है, ठीक है, ढूंढो कौन सा विकल्प है, ए विकल्प है ना, ठीक है। ये बच्चा गलती कर देते हैं क्योंकि ए और डी विकल्प देखो सेम है, ए और डी विकल्प जो है सेम है, मगर क्या अंतर है, वहाँ एक्स माइनस वाई दे रखा है और यहाँ वाई माइनस एक्स दे रखा है। तो हमारा आंसर कौन सा सही है, ए सही है, ये वाला, ठीक है। सात प्रश्न हो चुके हैं, आठवां प्रश्न भी कुछ इसी ढंग का है, आठवां प्रश्न भी इसी ढंग का, देख लो पहले आठवां क्वेश्चन क्या है आपके सामने, ठीक है, पढ़ लो पहले इसको अच्छे से करो, ठीक है। देखो क्या है, आठवां क्वेश्चन है, पानी का एक नल किसी टब को पी घंटे में भर सकता है और नीचे लगा सिंक उसे क्यू घंटे में खाली कर सकता है, यदि पी क्यू से छोटा है। इसका मतलब ये बोला है कि पी की वैल्यू जो है वो क्यू से कम है, यहाँ पर लोगो लगा हुआ तो यानी कि पी जो है वो ज़्यादा समय में करता है, और नल एवं सिंक दोनों खोल खुले हों तब वह आठ घंटे में भर जाता है, तब वह कितने घंटे में भर जाता है, आठ घंटे में भर जाता है। आप समझ लो क्या है, इनने जो विकल्प दिए हैं वो सेम सेम दिए हैं। क्या हुआ है अभी देखो क्या क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन ये है कि ए जो है वो कितने में कर रहा है, मतलब भर रहा है, एक जो भर रहा है वो पी घंटे में भर रहा है यानी प्लस, और यहाँ पर कितने में कर रहा है, यहाँ पर कितने में कर रहा है भाई, ये जो है क्यू घंटे में खाली कर रहा है, क्यू घंटे में खाली कर रहा है माइनस, ठीक है। तो यहाँ पर एलसीएम कितना आ चुका है, पी और क्यू, एलसीएम आ चुका है यहाँ पर। इसकी वैल्यू कितनी आई, क्यू, और इसकी वैल्यू कितनी आई, पी। पहले आप बताओ अब अगर हम इसको एक साथ चलाएंगे तो क्या आएगा। उनने बोला है कि पी और क्यू बटे क्यू माइनस के पी आ जाएगा, ठीक है। अब बराबर कितने घंटे, आर घंटे, ये बनेगी, मगर ऐसा कोई विकल्प दे नहीं रखा। तो अगर हम इसमें विकल्प एक सोल्व करें, कौन सा, बी विकल्प, वन बटे आर बराबर, ठीक है, वन बटे आर बराबर वन बटे पी, ठीक है, माइनस वन बटे क्यू। ये समझो अभी इसे हम सोल्व करना चाह रहे हैं ऑप्शन नंबर बी को, ऑप्शन नंबर बी को सोल्व करना चाह रहे हैं। तो वन बटे आर ऐसे ही रहने दो, ठीक है। एलसीएम कितना लूंगा मैं यहाँ से, पी क्यू लूंगा, हाँ या ना, क्यू कहाँ पहुँचेगा, ऊपर, और माइनस यहाँ के पहुँचेगा पी। देख लो, देखो जब हम इसका उल्टा करेंगे तो आर वन बटे हो जाएगा, क्या हो जाएगा, क्यू माइनस के पी, पी क्यू, और क्या आ जाएगा वन बटे आर। बना नहीं बना, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन सही है, ऑप्शन नंबर दो। कौन सा ऑप्शन सही है, ऑप्शन नंबर दो। तो बच्चा केवल यही काम करना है आपको, बस एग्जामिनर के मन को पढ़ना है, एग्जामिनर के मन को पढ़ना है, ठीक है। तुम्हें तो पढ़ते हुए बहुत समय हो गया, अब एग्जामिनर के मन को पढ़कर और क्वेश्चन का जवाब देना सीख जाओ, ठीक है। क्योंकि एग्जामिनर के मन को अगर पढ़ना सीख गए आप तो फिर तो एग्जामिनर क्या करेगा, फिर कहाँ से बनाएगा क्वेश्चन, ठीक है। आप ये देखो कि वो क्या प्लान कर रहा है, क्वेश्चन के प्रति क्या प्लान कर रहा है, ये मत देखो कि हमसे कितने क्वेश्चन करने आ गए हैं। ऐसा तो आप थक जाओगे। जिस math को मैं करा रहा हूँ तीन तीन सौ साढ़े तीन तीन सौ प्रश्न है उसमें एक चैप्टर में, ठीक है। इस math को निकालोगे, फिर एक और आता है आपका राकेश यादव जी का एक math आता है, उसमें भी इतने इतने क्वेश्चन है, फिर और भी सौ सौ क्वेश्चन हैं, एस डी यादव, ठीक है, वस्तुनिष्ठ, अलग अलग राइटर हैं, कहाँ तक सवाल निकालोगे, और सब में कुछ ना कुछ अलग दिए हैं क्वेश्चन। इन्हें केवल एग्जामिनर के भाव को समझो, ठीक है। चलिए नवा क्वेश्चन आपके सामने है, उसको देख लेंगे, यानी कि सेकंड लास्ट आज की क्लास का क्या है क्वेश्चन। उसमें कुछ कुछ तो क्वेश्चन पूछा है, सिंपल क्वेश्चन है शायद, पढ़ के तो ऐसा ही लग रहा है। चलो एक बार पढ़ेंगे अभी हम, तुम सब साथ पढ़ेंगे, कोई टेंशन नहीं है। देखिए क्वेश्चन क्या है बेटा, एक नल किसी टैंक किसी टैंक टैंक को पचास मिनट में भर सकता है, ठीक है, और दूसरा नल इस भरे हुए टैंक को पिछहत्तर मिनट में खाली कर सकता है। यदि दोनों नल एक साथ खोले जाएं तो एक बटा दो भाग भरा हुआ टैंक कितने समय में पूरा भर जाएगा। तो बेटा यहाँ भी क्वेश्चन बड़ा प्यारा क्वेश्चन है, इसको तो आपको आना चाहिए। चलिए थोड़ा सा जल्दी कराते हैं। एक टैंक कितने में भर सकता है, पचास मिनट में, तो इसकी क्षमता कितनी है, पचास, मतलब समय पचास मिनट। दूसरा इसे कितने में खाली कर सकता है, पिछहत्तर में, यानी कि पिछहत्तर मिनट में क्या कर सकता है, खाली। तो ये ए मान लीजिए और इसको मान लीजिए बी, ये माइनस वाला है ये प्लस वाला बेटा। तो यहाँ से अब एलसीएम कितना बनेगा, एक सौ पचास, एक सौ पचास यहाँ से हमारा एलसीएम बन गया। अब यहाँ से पावर क्या आ जाएगी इनकी, पचास तिया यानी कि प्लस का तीन और यहाँ माइनस के दो। अगर मैं ए माइनस बी अगर करूँ तो प्लस के तीन माइनस दो बराबर पावर कितनी बनेगी, प्लस की एक बचेगी, यानी कि दोनों नलों को एक साथ खोलूंगा तो पावर यानी टंकी क्या होगी, भरी जाएगी। परंतु बेटा उन्होंने पूछा क्या है, उन्होंने कहा टैंक पहले से एक बटा दो भरा है, तो एक बटा दो टैंक भरा हुआ है, कितना, पिछहत्तर लीटर टैंक भरा हुआ है, तो शेष कितना बचा है, शेष ही बचा है आपका पिछहत्तर। अब इस पिछहत्तर पर काम कराना है, कितना है पिछहत्तर पर, किसको, ए बी से, ए माइनस बी, ये प्लस का है भाई, तो कितने से कराना है पिछहत्तर पर, और काम कितना है प्लस के वन से, तो कितना आ जाएगा आपका सेवेंटी फाइव मिनट ही आपके यहाँ से आ जाएंगे, यानी एक घंटा पंद्रह मिनट। क्या है ऐसा, बी विकल्प आपका ऑप्शन है। ठीक है, नौ क्वेश्चन हो गए, शिद्दत के साथ हो गए हैं दोनों के नौ क्वेश्चन, घबराने वाली कोई बात है नहीं, अच्छे क्वेश्चन थे बिल्कुल। दसवां और अंतिम क्वेश्चन देखेंगे, इसमें कैपेसिटी पूछिए यानी कि धार-, धारिता पूछिए, क्षमता पूछिए। ठीक है, दसवां क्वेश्चन आपके सामने, पढ़ लीजिए इस क्वेश्चन को, पढ़ लीजिए क्या है क्वेश्चन। दो नल एक टंकी को क्रमशः दस घंटे तथा बारह घंटे में भर सकते हैं और एक निकासी नल इसे अस्सी, अच्छा एक घंटे में अस्सी गैलन पानी खाली कर सकता है, यानी कि पर घंटे अस्सी गैलन कर सकता है। एक साथ तीनों नल को खोल, खाली टंकी में खोला जाता है, बीस घंटे में टंकी भर जाती है, टंकी भर जाती है बीस घंटे, टंकी की धारिता कितनी है बताओ। कितना प्यारा क्वेश्चन है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है ना। ऐसा क्वेश्चन करा चुका हूँ एक मैं आपको पहले से ही। चलिए देखते हैं क्या है। तीनों नलों वाला क्वेश्चन उठाते हैं हम पहले यहाँ पर, यानी कि ए प्लस बी और माइनस सी। ठीक है, कितने में कर रहे हैं, टैंक को बीस घंटे में भर रहे हैं, यानी कि बीस घंटे में प्लस हो रहा है, टैंक भर रहा है। इसका मतलब भरने वालों की पावर ज़्यादा है किससे, खाली करने वाले से। इससे यही तो पता चलता है। ए अकेला कितने में कर रहा है, ए अकेला कितने में कर रहा है, ए अकेला बेटा कर रहा है यहाँ पर दस घंटे में, दस घंटे में। बी अकेला कितने में कर रहा है, बी कर रहे हैं बारह घंटे में। ठीक है, ये भी भरने वाला है, ये भी भरने वाला, बस ये है, बस जो भी है शैतान तो। ठीक है, जो खाली कर रहा है एक घंटे में कितना पानी, अस्सी लीटर। अगर इसके घंटे पता चल जाए कितने घंटे में खाली करेगा तो पूरी टंकी को खाली करने में कितना या कितना धारिता होगी, कितनी टंकी है, वो सब पता चल जाएगा। तो यहाँ बीस दस बारह का टोटल धारिता कितनी आ गई, साठ हमारी। बीस से कितनी बार, प्लस के तीन, दस से प्लस के छः, बारह से प्लस के पाँच, बारह पंजे साठ, दस छंग साठ और बीस तिया साठ। अब आप यहाँ समझो, आराम से समझो इस बात को क्या है। A plus B minus C तीनों चले और टैंक में कितना पानी लेके गए, तीन लीटर हर घंटे, जबकि निश्चित सी बात है ए कितने घंटे, ए कितना पानी डाल रहा है, छः, बी कितना पानी डाल रहा है, पाँच, ठीक है, खाली पाली आधी बाधी कुछ तो ना है, नहीं है। अब उनने कहा कि अगर टैंक में ग्यारह लीटर पानी जा रहा है भरने भरने वाला, टैंक तक पहुंच केवल तीन पानी रहा है, तो डिस्ट्रॉय कितना हो रहा है, डिस्ट्रॉय कितना हो रहा है, वो डिस्ट्रॉय हो रहा है माइनस के आठ, यानी कि निकासी कितना हो रहा है हर घंटे में आठ, क्योंकि ग्यारह में से आठ जाएंगे जब भी तीन बचेंगे बेटा। तो सी की पावर का पता चल गई हमें कितनी है, माइनस के आठ, यानी कि माइनस बताता खाली करने को, और कितनी पावर है साठ यहाँ से। अब यहाँ देखो कितनी बार, पंद्रह बार, और यहाँ दो बार चार से, चार दूनी आठ और पंद्रह बार, तो अब दो से कट करेंगे कितना आ जाएगा, सात पॉइंट पाँच घंटे आ जाएगा काम। मगर यहाँ पूछिए उन्हें धारिता, जब ये सात पॉइंट पाँच घंटे में खाली कर सकता पूरी टंकी को, और एक घंटे में कर रहा था अस्सी गैलन, तो अगर मैं इससे अस्सी से गुणा करा दूं इसकी तो धारिता मिल जाएगी। पॉइंट हटा दो जीरो, सात अट्ठे छप्पन यानी पिछहत्तर अट्ठे छः सौ होते हैं, समझ गए नहीं। तो धारिता कितनी आ जाएगी, धारिता कितनी आ जाएगी, पिछहत्तर अट्ठे छः सौ गैलन आ जाएगी। यही हमारा आंसर है। देखो सी विकल्प में है छः सौ गैलन हमारा आंसर है। तो ये क्वेश्चन थे आज के हमारे टाइप वन के। कल जो हमारी क्लास रहेगी वो इसी की रहेगी, इसी टाइप की, और कल जो क्वेश्चन रहेंगे वो हमारे ग्यारह से बीस तक रहेंगे, क्योंकि हम हर टाइप के जो है लगभग लगभग आपको बीस क्वेश्चन कराने की कोशिश करेंगे, ठीक है भाई। और फिर इस चैप्टर को जो है अंतिम पड़ाव की तरफ लेकर जाएंगे। कल चौथी क्लास होगी हमारी। और अगर आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो हमें जो है आप व्हाट्सअप कर सकते हो nine four five six nine six two seven six four पर। ये व्हाट्सअप है हमारा, ठीक है, इस पर आप व्हाट्सअप कर सकते हो, हम उस क्वेश्चन को आपको करा देंगे, ठीक है भाई। इस नंबर पर आप व्हाट्सअप कर सकते हो अगर आपका कोई भी डाउट हो तो, ठीक है। तो मिलते हैं नई क्लास के साथ। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।